मीन राशि वालों को अपने जो काम है उनको एक स्पीड से और सामान्य अवस्था में कर देना चाहिए, पूरा कंप्लीट। ऐसा नहीं करना चाहिए कि आराम कर रहे हैं फिर एकाएक याद आया और उठे और फिर उसको जल्दीबाजी में कंप्लीट करने का प्रयास किए। उसकी वजह से इस महीने आपको दिक्कत हो सकती है और आपके काम भी अधूरे छूट सकते हैं। तो इसलिए काम को समय से पूरा करने के लिए पूरा समय दीजिए। ये नहीं कि चार दिन का काम एक ही दिन में करने का प्रयास करिए और फिर उसके बाद वो ना हो। ये हम आपको क्यों बता रहे हैं, क्योंकि ग्रहों की स्थितियां जो है वो इसी प्रकार हैं आपके लिए। समझ लीजिए क्या है, गुरु जो है आपकी राशि का स्वामी नौ तारीख से अक्टूबर में वक्री हो जाएगा। फिर उसके बाद शनिदेव ऑलरेडी वक्री अवस्था में कुंभ राशि में पड़े हुए, और फिर मंगलदेव भी राशि परिवर्तन कर रहे हैं, बुध भी कर रहे हैं, शुक्र भी कर रहे हैं, सब लोग राशि परिवर्तन भी कर रहे हैं। इसी महीने सूर्यदेव भी राशि परिवर्तन कर रहे हैं। तो नमस्कार मित्रों, मैं प्रशांत श्रीवास्तव आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Shri Prashant astrology में। मित्रों, अक्टूबर का महीना मीन राशि वालों के लिए कैसा है, इस पर आज हम लोग थोड़ा सा जानने का प्रयास करेंगे। मीन राशि वालों के लिए अक्टूबर का महीना जो रहेगा वो थोड़ा सा मिक्स रिजल्ट लेके आएगा। ये जो रिजल्ट होंगे उनके एक्शन पे भी काफ़ी डिपेंड करेंगे। इस महीने अपने काम को आलस की वजह से बहुत जल्दीबाजी में पूरा करने का प्रयास करेंगे, जिसको कहते हैं ना कि सोते सोते से जागेंगे और फिर चाहेंगे कि हमारा काम जो है पूरा हो जाए, और इसी चक्कर में फिर वो हो सकता है कि पिछड़ भी जाए। इसलिए मित्रों, ये महीना जो है आपको कह रहा है कि समय से काम पूरा करने के लिए आप प्रयास करिए, और अगर आप एक पूरी मेहनत से काम करते हैं तो निश्चित रूप से ये महीना आपको काफ़ी अच्छा फल भी दे सकता है। यहाँ पे आपको बता दें कि आप प्रयास करिए, लेकिन प्रयास जो है आपके पूरे नहीं हो पाएंगे क्योंकि आलस इस महीने आपको बना रहेगा। अब दूसरी चीज़, आर्थिक लाभ इस महीने आपको हो जाएगा, लेकिन खर्चे जो हैं आपके ज़रूरत से ज़्यादा हो जाएंगे, वो आपको फिर इस महीने दिक्कत करेंगे। मित्रों, ये महीना खर्चे के कारण आप विशेष रूप से परेशान रह सकते हैं। खर्चे ज़रूरत से ज़्यादा हो जाएंगे और फिर उसको आप पूरा करने के लिए प्रयास करेंगे, जिसकी वजह से आप मानसिक रूप से भी और आर्थिक रूप से, शारीरिक रूप से दौड़ भाग करेंगे, आप परेशान होंगे वही लास्ट मोमेंट पे जो हमने आपको अभी बताया है। इसके लिए आप जो है खर्चों पे भी अपने नियंत्रण रखिए, जो आपकी आर्थिक स्थिति है उस हिसाब से आप खर्च करिए। दूसरी बात कि इस महीने किसी भी प्रकार की ज़रूरत से ज़्यादा भाग दौड़ करने का भी प्रयास मत करिए, उसको भी आप एक लिमिट करके चलिए कि हाँ हमको इस महीने इतने काम को, ज़रूरत से ज़्यादा काम आप ले लेंगे तो फिर काम के बोझ के तले दब जाएंगे और पता लगेगा ये काम भी नहीं पूरा हो पाया, वो काम भी पूरा नहीं हो पाया, फिर आप अपने आप को फ्रस्ट्रेटेड महसूस करेंगे। उतना ही काम करिए जितना आप पूरा कर सकते हैं। ये महीना स्वास्थ्य के लिहाज से भी थोड़ा सा आपको कुछ दिक्कत दे सकता है, उसके लिए आपको सावधान रहना चाहिए। लेकिन काम इस महीने आपका जो रहेगा, कुछ नया भी आप शुरू करने का प्रोग्राम बना सकते हैं, नई नौकरी भी आप ज्वाइन करने का प्रोग्राम बना सकते हैं, ज्वाइन भी कर सकते हैं। लेकिन मेरी आपको फिर वही सलाह होगी कि ज़रूरत से ज़्यादा काम का बोझ अपने सर पर मत लीजिए, एक एक काम करिए, निपटाने का प्रयास करिए। आर्थिक रूप से आपको इस महीने ठीक ठाक व्यवस्था बनी रहेगी, बस खर्चों पे अपने कंट्रोल करिए। पारिवारिक सुख सौहार्द जो है वो भी आपका बना रहेगा, बस आपको इस महीने थोड़ा ध्यान से चलना है। मित्रों, इस वीडियो में फिलहाल के लिए इतना ही। पुनः किसी नए वीडियो में आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए आज्ञा दीजिए। नमस्कार।